नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। शनिवार के दिन चुपचाप फेंक दे यहाँ सात काली मिर्च, बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा, दुर्भाग्य होगा दूर, चमकेगी किस्मत। दोस्तों, जीवन में कभी-कभी अपने ही शत्रु हो जाते हैं और पड़ोसी तो होते ही हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर कोई शत्रु है, अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, पर अधिकतर लोग जलन भी रखते हैं। आपके करियर से, आपके पर्सनालिटी से, आपके खुशहाली से जलन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं। कभी-कभी तो इतने ज़्यादा वो परेशान करते हैं कि आप हार जाते हैं। अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए, क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। आज हम काली मिर्च की बात करेंगे। देखिए, काली मिर्च अगर हम ज्योतिष की माने तो इससे बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, टोटके किए जाते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रयोग करें तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, नकारात्मक शक्तियां दूर रहती हैं, घर में शुभ और अच्छे वातावरण का प्रवेश होता है, भाग्य में वृद्धि होती है और भाग्य को बदल कर रख देता है। घर में शुभ और अच्छे कार्य होने लगते हैं। ये काली मिर्च मानता है कि अगर आपके ऊपर शनिदेव की साढ़े साती ढैया परेशान ज़्यादा करे तो आपको तब शनिवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च रखकर कुछ सिक्के अगर रख दें और काले धागे के सहारे बांधकर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर में सीढ़ी पे रख दें तो शनिदेव के प्रकोप से मुक्ति मिलती है। तो ये तो थी कुछ सिंपल सा प्रयोग, इसको आप कर सकते हैं। रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन में बहुत सारी परेशानियों से बाहर निकल आएंगे। कई बार क्या होता है कि आप दिन ब दिन उलझते चले जाते हैं, किसी न किसी चीज़ में, कभी बीमारियों में परेशान रहते हैं तो कभी धन की समस्या, कभी पारिवारिक टेंशन, बहुत तरह के जीवन में टेंशन होते हैं। तब क्या करेंगे? बहुत सिंपल सा काम है। शनिवार के शाम काली मिर्च के पांच दाने ले लें। अब उनको आप अपने सर से सात बार उल्टे वार लें और घर में ये प्रक्रिया कर लें, कोई दिक्कत नहीं। आप घर में ये प्रक्रिया करके फिर बाहर निकलें, किसी भी चीज़ में रख लें फिर। और अब किसी ऐसे स्थान पर खड़े हो जाइए, चाहे चौराहे पर खड़े हो जाइए या फिर ऐसे स्थान पर चले जाइए जहां पर लोग आपको रोके नहीं, टोके नहीं, बोले नहीं, देखे नहीं। ज़्यादा सुनसान जगह पर मत जाइएगा। अब आपका फेस पूर्व दिशा में होना चाहिए, यानी पूर्व दिशा में अपना चेहरा करके खड़े हो जाइए। वहीं पर खड़े हो जाइए, एक एक करके चार चार काली मिर्च चारों दिशाओं में फेंक दें। जो पांचवा बच गया है काली मिर्च, उसको ऊपर आसमान की तरफ फेंक दें और वापस आ जाएं।
पीछे मुड़कर मत देखिएगा। आकस्मिक धन लाभ के योग बनेंगे। जीवन में बहुत सारी परेशानियों से आप बाहर निकल पाएँगे। आज हम शत्रु मुक्ति के लिए एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। बहुत सिंपल है, ताकि बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक दें। देखिए, काली मिर्च आपको लेने हैं सात, यानी सात काली मिर्च लेने हैं। याद रखिएगा, सात काली मिर्च। अगर शत्रु ज़्यादा परेशान करे, अपने ही हो या फिर पराये हो, कोई भी हो, शत्रु तो शत्रु है। एक है या ज़्यादा, ये मायने नहीं रखता। सबका नाम ले लीजिए तो आपको सात काली मिर्च लेनी है। अब इसको किसी भारी वस्तु से दबाकर इसको थोड़ा सा कूच ले, यानी कि बारीकी से पाउडर जैसे बना ले। अब जो मार्केट में मिलता है उसको मत लीजिएगा, आप घर पे लाकर साबुत काली मिर्च लेकर आना है, सात काली मिर्च लेकर आना है और किसी भारी वस्तु से दबाकर महीन कर लें। अब इसको गाय के कच्चे दूध से मिलाकर किसी भी शनिवार के दिन आप जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। भगवान से प्रार्थना करें कि शत्रुओं से मुक्ति दिलाइए। यकीन मानिए शत्रु शांत हो जाएँगे। तीन शनिवार आप लगातार करिए ये उपाय। अगर आपको लगे कि नकारात्मक ऊर्जाएँ बढ़ गई हैं, जीवन में टेंशन बढ़ गया है, परेशानियाँ बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा प्रयोग करें। बहुत सिंपल है, आपको उलझनों से दूर करेगा, शत्रुओं को शांत रखेगा। आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल पा रहा है कामयाबी का, तो वो रास्ता अगर आप मान लीजिए भटक गए हैं या फिर आपको लगता है लक्ष्य से भटक गए हैं तो चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तब एक सिंपल सा काम कीजिए। आपको चाहिए होगा थोड़ा सा कागज ले लें, इससे मैं शत्रु का नाम लिखें और काली मिर्च रख दें और ले जाकर पीपल वृक्ष के जड़ पे फेंक दें। उल्टे बार के अपने सर से तीन बार उल्टे बार लें और इसे चुपचाप जाकर फेंक दें। यकीन मानिए शत्रु विरोधी भी शांत हो जाएँगे, व्यापार बिजनेस भी चलने लगेगा, क्योंकि घर की जो नकारात्मक ऊर्जाएँ हैं या आपके जीवन में जो निगेटिव एनर्जी है वो दूर हो जाएगी। आपको सात काली मिर्च लेनी है। सात काली मिर्च लेकर अगर कहीं शनि मंदिर मिल जाए तो शनि मंदिर के चरणों के पास आप अपने सर से उल्टे बार कर रख दीजिए, या फिर नहीं है तो पीपल के वृक्ष के पास जाइए, सात काली मिर्च लेकर जाइए और वहीं पर अपने शत्रु का नाम ले लीजिए। शत्रु का नाम लेकर अपने दाहिने हाथ में लेनी है सात काली मिर्च, और शत्रु का नाम लेकर एक एक करके जितने भी शत्रु हैं, अगर आप मान लीजिए बहुत ज़्यादा शत्रु हैं, मान लीजिए आप कभी-कभी क्या होता है कि लोगों के पास बहुत शत्रु हो जाते हैं, बहुत परेशान करते हैं, आप चाहते हैं कि सभी शत्रु घुटने टेक दें आपके पास, तो क्या करेंगे आप, जितने शत्रु हैं उतनी मात्रा में आप काली मिर्च ले लें और पीपल, पीपल के वृक्ष पे जाइए और आप क्या करें, कि उन शत्रुओं का नाम लेके पीपल के वृक्ष पे फेंक दे, या फिर आप किसी चौराहे पर चले जाइए शत्रु का नाम लेकर और जितने भी शत्रु हैं उतने काली मिर्च आप उल्टे बार के अपने सर से उन शत्रुओं का नाम लेकर दाहिने हाथ के सहारे फेंक दें। यकीन मानिए शत्रु शांत हो जाएँगे। अब किस्मत चमकाने के लिए मान लीजिए दुर्भाग्य पीछा ही नहीं छोड़ रहा तो सौभाग्य में बदल जाए तो क्या करेंगे? काली मिर्च लेकर जाएँ और आप पीपल की जड़ में यानी ग्यारह बार परिक्रमा करें। पहले दाहिने हाथ में काली मिर्च ले लें पी, पीपल का परिक्रमा करें और फिर आप वहीं पीपल की जड़ पे रख दें। यकीन मानिए दुर्भाग्य होगा दूर, चमकेगी किस्मत और लाखों कमाने लगेंगे। यानी कि आपको धन से माला माल होने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये छोटा सा प्रयोग काली मिर्च का करेंगे तो आपको अपने किस्मत का और भाग्य का साथ मिलना शुरू हो जाएगा और शनिदेव की कृपा बरसेगी, क्योंकि शनिवार के दिन शनिदेव को समर्पित होता है शनिवार का दिन और शनिदेव बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं इस दिन। इस दिन शनिदेव काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और सात काली मिर्च का, वैसे तो आप काली मिर्च का दान भी कर सकते हैं। काली मिर्च बहुत विशेष वस्तुओं में और प्रयोग में आती है, लाभकारी होती है, हर किसी काम में आती है, स्वास्थ्य वर्धक होती है, साथ ही अनेकों प्रकार के कामों में आती है। कभी कभी तो टोने टोटके में भी काम आ जाती है। कभी कभी तो ऐसे प्रयोगों में, जैसे कि मान लीजिए थोड़ा सा आप एक काम करिए, आपको बताते हैं जो घर में हर तरह की नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करेगा और धन धान में बरकत करेगा। आप सात काली मिर्च ले लें, थोड़ा सा उसमें पानी डाल के पूरे घर में छिड़काव कर दें, पूरे घर में छिड़काव करें, हर एक घर में, हर एक दरवाजे पर। फिर इस जल को किसी पौधे में डालें और यह जो सात काली मिर्च बच गई है, इसको आप सात काली मिर्च को अपने दाहिने हाथ में लेके और आप अपनी परेशानी को बोलते हुए धन को अगर धन को लेकर ताकि धन आए, और फिर अपने मुख्य दरवाजे के पास जाइए और चुपचाप इसको उल्टे बार के सर से फेंक दें। यकीन मानिए लाभ होगा। मुख्य दरवाजे के पास जाकर फेंक दे तो लाभ होगा। तो दोस्तों ये एक छोटा सा प्रयोग काली मिर्च का जरूर करें। तो दोस्तों ज़्यादा से वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।